हेलो बच्चों, आज हम इस वीडियो में थर्ड चैप्टर का क्वेश्चन आंसर करेंगे जिसका नाम है Maratha Sardars the famous house of Bhonsles. लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए वीडियोस मिले। और इससे पहले मैंने बाकी के दो चैप्टर एक्सप्लेन कर दिए, वो भी देख लो। और मैंने ये चैप्टर भी एक्सप्लेन कर दिया है, अगर वो आप नहीं देखे हो तो वो वीडियो देख लो पहले, ठीक है बच्चों। तो चलो अभी हम क्वेश्चन आंसर करते हैं। इसके लिए मैंने आपके लिए ये सब लिख के रखा है, मैं आपको दिखाता हूँ।
बच्चों यहाँ पे मैंने लिखा पहला क्या है, fill in the blanks choosing the correct option, मतलब आपको यहाँ पे ऑप्शन चूज करके लिखना है। तो पहला क्या है, among the famous families the dash of Verul showed bravery and enterprise, मतलब कौन सी फैमिली ने बहादुरी और दिखाया था। तो इसमें क्या मोरेज, घोरपड़ेज, भोंसले, भोसलेज। तो इसमें आंसर क्या रहेगा, भोसलेज। यहाँ पे देखो ये वाला रहेगा, यहाँ पे आपको भोसलेज लिखना है, ठीक है बच्चों। सेकंड क्या है, सेकंड देखते हैं। सेकंड है Babaji Raje Bhonsle had two sons Maloji and Vithoji. तो ये देखो यहाँ पे विठोजी, शाहजी, शरीफ जी लिखा है, आपको यहाँ से आंसर लिखना है विठोजी, आंसर है विठोजी। तो इनके दो बेटे थे, एक का नाम है मालोजी, एक का नाम है विठोजी। थर्ड क्या है, मली, मा, Malik Ambar was capable of wazir of Nizam Shah. तो देखो यहाँ पे ऑप्शन दिया मलिक अंबर, फतेह खान, शरीफ जी। तो आंसर क्या है, मलिक अंबर, ये आपको लिखना है यहाँ पे, ठीक है बच्चों। अभी देखते हैं आगे क्या है। तो सेकंड क्या है बच्चों, राइट द रिलेशन बिटवीन, मतलब इनके बीच में क्या रिश्ता था वो हमें लिखना है। पहला क्या है, ए मालोजी राजे, विठोजी राजे, आंसर क्या है, ब्रदर्स, मतलब भाई, ये दोनों भाई थे, हमने चैप्टर में पढ़ा है। फिर बी क्या है, शाहजी राजे एंड लखुजी राव जाधव सन इन लॉ, मतलब ये इनके दामाद थे, मतलब जो हमने चैप्टर में पढ़ा है ना कि ये इनकी बेटी के साथ इनकी शादी हुई थी, शाहजी राजे की लखुजी रा, लखुजी राव जाधव की बेटी के साथ इनकी शादी हुई थी। सी क्या है, शाहजी राजे शरीफ जी, तो क्या है इसका ब्रदर्स, मतलब ये दोनों क्या थे, ये दोनों भी भाई थे, शाहजी राजे और शरीफ जी ये दोनों भाई थे। डी क्या है, बाबाजी राजे एंड विठोजी राजे फादर सन, तो ये दोनों क्या थे, मतलब बाप बेटे थे, बाबाजी राजे और विठोजी राजे ये दोनों बाप बेटे थे, हमने चैप्टर में पढ़ा है। फिर नेक्स्ट क्या है बच्चों, मैच द पेयर्स, मतलब यहाँ पे आपको जोड़ी लगाना है। पहला क्या है, सिंदखेद, फिर सेकंड क्या है पलटन, फिर क्या है जवाली, फिर क्या है मुधोल। आगे ऑप्शन क्या दिया हुआ है, निम्बालकर, घोरपड़े, भोंसले एंड मोरे एंड जाधव। तो देखो इसमें क्या है, पहला का आंसर है फाइव ए का, तो सिंदखेद का क्या है, देखो इसका आंसर रहेगा जाधव। फिर बी क्या है, बी का आंसर है वन, मतलब पलटन का आंसर क्या है निम्बालकर। फिर सी का आंसर क्या है फोर, मतलब जो जवाली का आंसर है मोरे। और डी का क्या है टू, मतलब ये जो मुधोल है इनका आंसर है घोरपड़े। तो देखो यहाँ पे मैंने आंसर लिखा है, आप इसको फटाफट मैच कर लो, ठीक है बच्चों। अभी आगे देखते हैं आगे क्या है।
आगे है give answer in one sentence, मतलब आपको एक लाइन में आंसर देना है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, वो restore the temple of Grishneshwar to its original condition, मतलब जो घृष्णेश्वर भगवान का जो टेंपल था, जो मंदिर था, किसने उसको वापस बनाया? तो आंसर क्या, Maloji Raje Bhonsle restore the temple of Grishneshwar to its original condition, मतलब मालोजी राजे भोसले जो थे इन्होंने घृष्णेश्वर टेंपल को वापस बनाया। सेकेंड क्वेश्चन क्या है, which jagir was bestowed upon Maloji Raje by Nizam Shah, मतलब जो आ, कौन सी जागीर मालोजी राजे ने को निजाम शाह ने दिया था? The Jagir of Pune and uh, Supe and Supe Parganas was bestowed upon Maloji Raje by Nizam Shah. मतलब जागीर ऑफ पुणे मतलब पुणे की जागीर और सुपे परगनास की जो जागीर थी वो निजाम शाह ने दिया था मालोजी राजे को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, सी। तो यहाँ पे क्या दिया है, who fought bravely to save Nizam Shahi, मतलब निजाम शाही को बचाने के लिए कौन बहादुरी से लड़ा था? तो इसका आंसर क्या है, Shahaji Raje fought bravely to save to save Nizam Shahi, मतलब शाहजी राजे बहुत ही बहादुरी से लड़े थे निजाम शाही को बचाने के लिए। With what title did Adil Shah honour Shahaji Raje, मतलब कौन से नाम से आदिल शाह ने शाहजी राजे को सम्मान दिया था? तो इसका आंसर क्या है, Adil Shah honoured Shahaji Raje with the title of Sar Lashkar, मतलब आदिल शाह ने शाहजी राजे को जो नाम से सम्मानित किया था उसका वो क्या नाम है, सर लश्कर। इसका मतलब होता है जो मालिक हो किसका, सेना का। फिर उसके बाद लास्ट क्वेश्चन क्या है, why did Shahaji Raje leave Adil Shahi and return to Nizam Shahi, मतलब जो शाहजी शाहजी राजे थे वो आदिल शाही छोड़ के निजाम शाही क्यों वापस आए, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर है Nizam Shah mother appeal to Shahaji Raje to return to Nizam Shahi and save it, मतलब जो निजाम शाह की मदर मम्मी थे उन्होंने उन्होंने शाहजी राजे को रिक्वेस्ट किया, विनती की कि आप निज़ाम शाही वापस आ जाओ, उसको बचा लो। Therefore Shahaji Raje left Adil Shahi and return to Nizam Shahi, इसलिए शाहजी राजे आदिल शाही छोड़ के निज़ाम शाही वापस आ गए। ठीक है बच्चों, अभी ने क्या देखो लास्ट में आपको क्या करना है, activity locate places like Ahmednagar, Phaltan, Verul, Supe, Pune in the map of Maharashtra, मतलब आपको महाराष्ट्र का मैप लेना है, उसमें आपको ये सब जगह देख के बताना है कहाँ कहाँ पे है। बच्चों ये आप खुद से करो, अगर आप नहीं कर पाओ तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, ये मैं आपको अगले वीडियो में करा दूंगा। ठीक है बच्चों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए गुड बाय।